Hello friends, welcome to swingtrade. Friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे मास फाइनेंस सर्विस लिमिटेड कंपनी के बारे में। इस कंपनी में अभी के टाइम पे बहुत बड़ा करेक्शन चल रहा है, तो इस हिसाब से ये स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए, सेल करके निकल जाना चाहिए या तो फिर होल्ड करके रखना चाहिए? क्योंकि काफ़ी दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था तो उसमें मास फाइनेंस के बारे में बताया था कि ये स्टॉक को हम लेके चल सकते हैं। उसके बाद में स्टॉक में अभी करेक्शन चल रहा है, तो अभी जिस हिसाब से काफ़ी सारा फ्रेंड्स का सवाल है कि सर अभी ये क्या करना है स्टॉक में, हमें रहना है या तो फिर सेल करके निकल जाना है जिस हिसाब से करेक्शन हो रहा है। फ्रेंड्स, ये वीडियो में मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर हम देखेंगे ये स्टॉक में इसका जो लेटेस्ट हाई था, लेटेस्ट अभी जो देखिए स्टॉक एक कोई बुरा स्टॉक नहीं है। स्टॉक का अगर लास्ट परफॉर्मेंस देखेंगे ना तो बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया। अगर 2018 से देखेंगे, 2018 से लेके 2019 के बीच में ये स्टॉक ने कितना परसेंटेज का रिटर्न दिया एक बार वो देख लीजिए आप। देखिए 200 परसेंटेज का रिटर्न भी दिया है। तो उसके बाद में जब कोरोना हुआ, कोरोना में फॉल हुआ है, जब इतना बड़ा सा फॉल हुआ है, अभी कोरोना के बाद में फिर से रिकवरी भी हो चुका था। देखिए यहाँ पे 2020 के बाद में कोरोना के बाद में फिर से रिकवरी भी आ चुका था, लेकिन उसके बाद में फिर करेक्शन चला है। अभी जिस हिसाब से लॉकडाउन का फिर से ने अभी जैसे जैसे लॉकडाउन कहीं कहीं पे हो रहा है तो इसकी वजह से स्टॉक में फॉल आ रहा है। अभी देखिए 40 परसेंटेज का करेक्शन स्टॉक में हो चुका है। लेकिन अभी के हिसाब से अगर देखेंगे ये कौन सा बिजनेस में है, क्यों इस स्टॉक में करेक्शन चल रहा है। स्टॉक ये जो कंपनी है ना, ये कंपनी में इनका जो फोकस है माइक्रो एंटरप्राइजेस लोन ये प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद में जो टू व्हीलर लोन प्रोवाइड करते हैं, small and medium enterprises loan provide करते हैं, कमर्शियली व्हीकल लोन प्रोवाइड करते हैं, और यहाँ पे यूज्ड कार जो बाय करना चाहते हैं उनको भी लोन प्रोवाइड करते हैं। मतलब पूरा माइक्रो लेवल पे, माइक्रो लेवल पे ये लोन प्रोवाइडिंग करते हैं। सैलरी पर्सन को भी पर्सनल लोन प्रोवाइड करते हैं, तो ऐसे ही हाउसिंग लोन भी प्रोवाइड करते हैं। तो इस हिसाब से स्टॉक में जब देखेंगे माइक्रो फाइनेंस बिजनेस में तो अभी बहुत मतलब करेक्शन चल रहा है। अभी ये स्टॉक अकेला नहीं है, काफ़ी सारा स्टॉक है, ठीक है ना। अगर आप देखेंगे तो बंधन बैंक में देखिए किस हिसाब से करेक्शन हो रहा है। तो ये तो एक छोटा सा स्टॉक है। देखिए अभी क्या मार्केट कैप है, 3500 करोड़ का मार्केट कैप है। तो अभी अगर हम देखेंगे ये स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए फ्रेंड्स, देखिए प्रमोटर का होल्डिंग है, प्रमोटर का होल्डिंग एक शानदार होल्डिंग है, 73.6% का प्रमोटर का होल्डिंग है। अभी स्टॉक का प्राइस कहाँ पे चल रहा है देखिए 651 पे चल रहा है। इसका ऑल टाइम हाई की अगर बात करेंगे यहाँ पे 1270 ऑल टाइम हाई है, तो मतलब बिल्कुल यहाँ पे 50% करेक्शन पे स्टॉक चल रहा है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे इसका परफॉर्मेंस भी देखेंगे तो यहाँ पे देखिए अभी 156 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ है, जो कि सेल्स स्टेबल रहा है। सेल्स ऐसा नहीं कि ड्रेस्टिकली फॉल बिल्कुल नहीं हुआ है, सेल्स एक स्टेबल रहा है, 156 करोड़ का सेल्स हुआ है। अगर हम प्रॉफिट भी देखेंगे, प्रॉफिट एक 38 करोड़ का प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट, जो कि इतना बड़ा फॉल नहीं है। जिस हिसाब से स्टॉक क्रैश हो रहा है तो स्टॉक में इतना बड़ा सा ड्रास्टिकली फॉल होने का पीछे इसका प्रॉफिट का इतना बड़ा इम्पैक्ट नहीं है, क्योंकि 38 करोड़ का तो प्रॉफिट आया ना।
अगर हम लास्ट चार क्वार्टर का भी बात करेंगे, यहाँ पे 148 करोड़ का लास्ट चार क्वार्टर में प्रॉफिट आया है, जो कि नॉर्मल है, ठीक है, जो कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब नॉर्मल नॉमिनल ग्रोथ है। तो अगर यहाँ पे सेल्स का भी बात करेंगे, यहाँ पे 585 करोड़ का सेल्स हुआ है, तो एक बढ़िया सेल्स है। अगर यहाँ पे बैलेंस शीट की बात करेंगे, बैलेंस शीट में इतना कोई ये नहीं है, बहुत बढ़िया सा हमेशा हर एक अगर क्वार्टर में हम देखेंगे रिजर्व यहाँ पे ग्रोथ होते जा रहा है, रिजर्व में कोई प्रॉब्लम नहीं, रिजर्व बढ़िया से ग्रोथ ग्रोथ होते जा रहा है, ठीक है। अगर हम प्रमोटर का होल्डिंग देखेंगे, यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग देखिए 73.6% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। यहाँ पे एफआई के पास में तो छोटा सा मतलब स्मॉल कैप स्टॉक है, इसीलिए यहाँ पे 1.66% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। यहाँ पे डीआई के पास में देखिए 10% का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 14% का होल्डिंग है, तो एक कोई प्रॉब्लम नहीं है। पब्लिक के पास में जहाँ पे 14% होल्डिंग की बात होता है, यहाँ पे 7.74% को अगर माइनस कर दें तो फिर 7.7% का होल्डिंग जो है मतलब एक्चुअल पब्लिक के पास में है। तो जिस हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स, ये स्टॉक में इतना बड़ा फॉल और नहीं आएगा, मुझे जिस हिसाब से लग रहा है। अगर स्टॉक अगर थोड़ा सा भी नीचे और आता है, ऐसा हो सकता है स्टॉक यहाँ तक जरूर आ सकता है, अगर आएगा तो यहाँ पे यहाँ तक जरूर आ सकता है। तो इस हिसाब से आपको ये लेवल के ऊपर बिल्कुल नज़र बना के रखना है। अगर आपने यहाँ पे कहीं पे बाय करके रखे हुए हैं ना तो होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं भी अपना पोर्टफोलियो में अभी भी होल्ड करके रखा हूँ, क्योंकि ऐसा नहीं कि मैं सेल करके निकल गया आपको बोला नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे देखिए आर एस आई कौन सा लेवल पे आ चुका है, और आर एस I thirty one का लेवल पे आ चुका है, जो कि बिल्कुल यहाँ पे आर एस आई का हिसाब से हमारे लिए वर्थ बाइंग हो सकता है। अगर आपको लेना है ना, ये आपके लिए एक वैल्यूएबल बाइंग हो सकता है। जहाँ पे स्टॉक हर एक स्टॉक भागे जा रहा है, वो स्टॉक में अगर पोजीशन बनाएंगे तो क्या फ़ायदा है। इस स्टॉक में अगर पोजीशन बनाएंगे स्मॉल कैप में, अगर आप रिस्क लेके भी पोजीशन बनाएंगे तो अच्छा सा रिटर्न मिलेगा, ऐसा नहीं कि रिटर्न नहीं मिलेगा। हाँ, ऐसा हो सकता है आपको इंतजार करना पड़ जाए, अगर वेट करेंगे तो ही गेन मिलेगा, अगर वेट आप नहीं करेंगे तो फिर लॉस होगा Stock Market में आपको। मैं इसीलिए हमेशा आप सबको बोलता हूँ कि आपको अगर Stock Market में इन्वेस्टमेंट करना है ना, उतना ही अमाउंट इन्वेस्टमेंट कीजिए जो कि आपका सरप्लस मनी हो, या तो फिर आप बोरोइंग मनी से इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। आपका जो भी आपका ऐसा भी हो सकता है सिक्स मंथ्स तक स्टॉक स्टॉक चलेगा नहीं, उस स्टॉक में आपको होल्डिंग का कैपेसिटी होना चाहिए, तभी आप इन्वेस्टमेंट कीजिए। मैं हमेशा इस चीज़ का जिक्र किया हूँ। तो मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अगर आप बने रहेंगे ना तो आपको अच्छा सा गेन मिल सकता है। जो इमीडिएट टारगेट है, इमीडिएट मतलब आपको अगर सिक्स मंथ्स तक होल्ड भी करेंगे ये स्टॉक को ना, ये टारगेट आपका अचीव हो सकता है। देखिए यहाँ पे ये जो टारगेट है ना, ये आपको फास्ट ये टारगेट अचीव हो जाएगा, जो कि यहाँ से कितना परसेंटेज का गेन है यहाँ से देख लीजिए, जो कि ये स्टॉक में आपको 46% का गेन मिल सकता है। अगर आपको यहाँ तक भी होल्ड करना है तो मुझे लगता है ये टारगेट आपको एक साल में अचीव हो सकता है। अगर यहाँ तक का टारगेट लेंगे 1080 तक का, अगर एक साल तक होल्ड करते हैं स्टॉक में फ्रेंड्स आपका पैसा बनेगा, पैसा बनेगा तो बनेगा, बहुत अच्छा पैसा बनेगा। कितना परसेंटेज बनेगा देखिए यहाँ पे 66% का आपको प्रॉफिट हो सकता है ये स्टॉक के लिए अगर एक साल के लिए होल्ड करेंगे तो, ठीक है।
लेकिन एक साल से अगर डेढ़ भी साल, डेढ़ साल भी लग जाए कोई बुरा नहीं है फ्रेंड्स। हमारा जो एक्सपेक्टेशन है ना, तीन साल में अपना पोर्टफोलियो को डबल करना है, ढाई साल में अगर हो गया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन मैं तो इसीलिए हमेशा आप सबको बोलता हूँ कि मिनिमम हमारा थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन होना चाहिए। तो उस हिसाब से हम उस स्टॉक को सिलेक्ट करेंगे जहाँ पे मिनिमम थर्टी परसेंट एक्सपेक्टेशन मिलेगा एक साल में, ठीक है। अगर आप बोलेंगे कि मैं रिस्क नहीं ले सकता तो फिर आप लॉन्ग टर्म इसमें जाइए लार्ज कैप में। अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं तो फिर यहाँ पे जाइए, यहाँ पे बहुत अच्छा सा गेन मिलेगा, ठीक। आपका रिस्क टेकिंग एबिलिटी के हिसाब से आप उस स्टॉक में पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो होल्ड करके चलिए, ठीक है फ्रेंड्स, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है फ्रेंड्स, ये वीडियो जरूर देख लीजिए, जो कि एक वीडियो अपलोड किया हुआ है जो कि फिफ्टीन स्टॉक है। फिफ्टीन स्टॉक का एक पोर्टफोलियो का वीडियो आज अपलोड किया हुआ है, वो वीडियो को जरूर देख लीजिए, जो कि लार्ज कैप स्टॉक उसमें मेंशन किया हुआ है। वो सारे स्टॉक में आप रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर किसी के पोर्टफोलियो में मास फाइनेंस सर्विस का स्टॉक है फ्रेंड्स, अभी होल्ड कीजिए। स्टॉक में जिस हिसाब से करेक्शन चल रहा है, आप बिल्कुल डर के सेल करने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्टॉक का अगर हम रिस्क देखेंगे बिल्कुल बॉटम के पास आ चुका है। अभी देखिए यहाँ से कितना परसेंट नीचे आ सकता है, फोर परसेंट नीचे, नीचे आ सकता है, ठीक है। तो इसीलिए आप बिल्कुल यहाँ पे आपको होल्ड करना है। अगर यहाँ से स्टॉक फॉल होता है तो फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट जो बहुत बड़ा सपोर्ट है तो स्टॉक बिल्कुल यहाँ तक आ सकता है। लेकिन मुझे लगता नहीं है जो कि कोरोना के जितना बड़ा इम्पैक्ट कोरोना में था उतना बड़ा इम्पैक्ट अभी होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आप स्टॉक को होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छा सा स्टॉक है, ठीक है। आपको बहुत बढ़िया सा प्रॉफिट आपको मिल सकता है। अगर आपको इमीडिएटली पोजीशन बनाना है, थोड़ा सा आपका पोर्टफोलियो का one two percent minimum two two percent investment करके चल सकते हैं, जो कि स्मॉल कैप स्टॉक है। Two percent to five percent तक इन्वेस्टमेंट करके चलिए, अच्छा सा गेन मिलेगा। अगर इस चैनल पे फ्रेंड्स नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है, ठीक है। आपका पोर्टफोलियो में कोई भी स्टॉक है, अगर आपको एनालिसिस देखना चाहते हैं यहाँ पे आके जरूर देख सकते हैं, और यहाँ पे प्लेलिस्ट भी विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में अलग-अलग प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो, यहाँ पे पोर्टफोलियो रिव्यू है, यहाँ पे swingtrading पोर्टफोलियो, यहाँ पे multibagger स्टॉक्स का पोर्टफोलियो। यहाँ पे अगर सीखना चाहते हैं ट्रेडिंग व्यू ट्यूटोरियल सब वीडियो, जैसे कैसे स्टॉक सिलेक्शन करते हैं, मूविंग एवरेज कैसे सिलेक्ट करते हैं, तो यहाँ पे Zerodha अगर आप यूजर है तो Zerodha के लिए जो जो सेटिंग वगैरह है, जैसे कि मूविंग एवरेज हुआ, जीटीटी ऑर्डर हुआ, ये सारे वीडियो यहाँ पे आप आके देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।